अभाइज वेल्कम भैक माइंically पाइपेंग चैनल पैपेंगानका किया आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं कि अलेडी मैं इस पर वीडियो बना चुका हूँ, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहाँ से देख सकते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं How many gaskets you use in fixed tube seat heat exchanger? Fixed tube seat heat exchanger में दो नहीं तो 4 gasket use के जाते हैं अगर fixed tube seat heat exchanger में दोनों साइट distributor लगा होगा तो 2 gasket इजोएता है एक gasket यहाँ पर लगा जाता है, तो दूसरा gasket यहाँ पर लगा जाता है दोनों साइट अगर distributor लगा होगा तो जो दोनों साइट distributor और tube seat के बीच में लगता है और अगर distributor के जगा पर Channel Head लगा ऑगा तो चार गस्केट यजुवते हैं फाला गस्केट यहाँ पर Channel Head और Tube Seat के बीच में लगता है और दूसरा गस्केट Channel Head और Channel Cover के बीच में लगता है से मैसे ही दूसरे साइड भी तीसरा गस्केट यहाँ पर लगता है तो 14 गेस्केट यहां पर लगता है तो इस प्रकार फिक्स ट्यूब सीट हीट एक्सेंजर में दो नहीं तो 4 गेस्केट यूज जोता है अब जानते हैं यूटूब हीट एक्सेंजर में कितने गेस्केट यूज जोते हैं यूटूब हीट एक्सेंजर में दो नहीं तो तीन Gascade यूज जते हैं पाला Gascade जब YouTube Bundle को Shell के अंदर डाला या इसर्ट किया जाता है तो एक Gascade YouTube Bundle के अंदर डाल दे जाता है और Bundle डालते समय Gascade का खास दियान रखा जाता है कि Gascade डेमेज ना हो और दूसरा Gascade Distributor और Tube Street के बीच में Channel cover और Channel head के बीच में लगता है तो इस प्रकार YouTube heat exchanger में अगर Channel head लगा होगा तो तीन Gascade यूज होता है और अगर Channel head के जागपर Distributor लगा होगा तो दो Gascade यूज होता है मुझे आसा नई बलकि पूर्ण विश्वास है कि वीडियो के माध्यम से आपको समझ में आ गया होगा कि Fixed Tube seat heat exchanger और YouTube heat exchanger में कितने Gascade जीज होते है